तो आज मैंने आपके बेबी पिंक वाला फ्रॉक लाई हूं इस पे मेरा पुरा फ्रॉक सिलके हो गया है इसके पिछले वीडियो पे मेरा इसकी स्टीच है तो अब हम इसमें आस्तिन जोड़ेंगे डिजाइनर आस्तिन चुन्नट वाली है जो बेबी की वह बहुत अच्छी लगते हैं, तो देखें, मेरा इस्ताइक कैसी प्यारा लुक आता है तो आप देख सकते यह देखिए इस टाइब से ये खी इसाद सवल्डर हो गया है हमारा अम्धूनध आइसे छुल्ड़ डालकर करना है, शद दूसरी तरफ ऐसे रपप के इसे सिलेंगे आइसे छुल्ड़ डाल करना है और फिर इसे हमको ऐसे प्ल्टा लेना है बस हमारी स्तेम रेडी होगी देख सकते हैं अब हम इसे पूरी हमारी फ्रॉट रेड़ी है अब हम इसे फिटिंग डाल देंगे यह हमारी बद्धी है पीछी बादने वाली तो हम इसमें फिटिंग डाल देते हैं फिटिंग डालने के पले हम इसे पल्टा लेंगे पीछी दरब से और बस यहां से सिलाई बारके और यहां पर हमें पीछी डालना है यह वाली डोरी अंदर डालके सिल लेना है हमें ऐसे रख रख के सिल लेना है अब ये डोरी को इसके अंदर ही ऐसे डाल के जहां मारा कमर के साइड आता है वहां पर डोरी रख के बसी से इस तरीके से देखे फ्रेंड्स मैंने ये बनाया हुआ है फ्राग के नीचे ऐसे बडर है ये डिजाइन के लिए अब इसमें भी बनाना है सेकेंड आले वे तो ये डिजाइन के लिए ऐसे छोटी-छोटी बड़ी-बड़ी ऐसी पट्टिया लेना है देडिंच की और बस इस पर ये कॉर् पर देखना है और जेंटर पर रकना है और उसे चुन्डट चुन्डट डालके पुरे राउंड भर पुरा से लिए तो इस प्रकार से सिनना है देखे फ्रेंड्स मेरा फ्रॉब बनानां अब फ्लावर हम बनाना तो आपको पता है। मैंने अपनी वीडियो में डाला है तो ऐसे ही फ्लावर बना के अटैच करना है बस हो गया फ्रेंड्स हम देख सकते हैं मेरा फ्राव पूरा रेडी हो गया है और इसको हम पूरा रेडी कर दियें अगर और decoration करना है तो कर सकते हैं मेरे चैनल को subscribe कीजिए, follow कीजिए और देखिए बहुत प्यारा लुका रहा है यह हमारा back side है, देख सकते हैं मेरा वीडियो पसंद आया है तो like, share, comment जरूर कीजिए